नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Vision Academy की ऑनलाइन क्लास में। देखिए, हमारा टॉपिक चल रहा है phrasal verb. आज उसका पार्ट सेकंड लेकर आए हैं आपके सामने। तो स्टार्ट करते हैं हम ब्रेक से शुरू होने वाले कुछ phrasal verb. देखिए, फर्स्ट है ब्रेक डाउन। ब्रेक डाउन का मतलब है कोई चीज़ टूट कर ख़राब हो जाती है, कोई चीज़ काम करना बंद कर देती है, उसको हम क्या देते हैं, ब्रेक डाउन होना। चाहे वो हमारा ऑर्गन ऑफ कोई बॉडी काम करना छोड़ देता है, उसको भी ब्रेक डाउन कह देते हैं। तो स्टॉप वर्किंग मतलब है stop working. For example, I was late to school because my car broke down. मैं स्कूल जाने से लेट इसलिए हुआ क्योंकि मेरी कार ख़राब हो गई थी। मतलब घड़ी ख़राब हो जाए, कार ख़राब हो जाए, कोई भी चीज़ खरा काम करना बंद कर देती है, तो वहाँ हम phrasal verb यूज़ करते हैं break down. It means stop working. Next है ब्रेक इवन। देखिए आप इवन वर्ड को देखिए, आप इवन का मतलब होता है सम, मतलब समान रहना, लाभ हानि समान रहना, ना घाटा पड़ा ना फायदा हुआ, नाइदर गेन नॉर लॉस, ना तो नुकसान होना ना फायदा होना, उसको कह देते हैं ब्रेक इवन, मतलब समान रहा, सम रहा। For example, I was lucky to break even at the gambling. देखो मेरा भाग्य अच्छा था कि जुए में ना मैं जीता ना मैं हारा, मतलब बराबर रहा, समान रहा, ब्रेक इवन रहा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं ब्रेक इन। ब्रेक इन का मतलब है इनिशिएट और ट्रेन, किसी नई चीज़ को शुरू करना या किसी को ट्रेन करना। देखिए आप कंफ्यूज मत हो जाना ब्रेक इन से, क्योंकि ब्रेक इन टू और ब्रेक इन दोनों में फ़र्क है। ब्रेक इन टू का मतलब है तोड़कर अंदर घुसना, ज़बरदस्ती घुसना। ब्रेक इन है किसी को ट्रेन करना या कोई नई चीज़ को शुरू करना, इनिशिएट करना। For example, the cowboy worked hard to break in the new horse. Okay, नए घोड़े को ट्रेन करने के लिए जो काउबॉय था उसने, गडरिए ने क्या किया, बहुत ज़्यादा मेहनत की। तो ब्रेक इन का मतलब यहाँ है उसको ट्रेन करने के लिए। नेक्स्ट है ब्रेक ऑफ। ब्रेक ऑफ का मतलब है चलते चलते अचानक रुक जाना या अचानक ही ब्रेक कर देना। ब्रेक ऑफ का मतलब होता है अचानक टूट जाना। ओके, एंड अब्रप्टली, अचानक ही टूट जाना या समाप्त हो जाना। नेक्स्ट इसका एग्जाम्पल देखिए पहले। She broke off the conversation at once, मतलब वो बात कर रही थी, बात करते करते एकदम से उसने बात करना छोड़ दिया। तो ब्रेक ऑफ मतलब एंड अब्रप्टली, अचानक ही किसी चीज़ को समाप्त कर देना, रोक देना, बोलते बोलते एकदम से रुक गई तो ब्रेक ऑफ हो गई, अचानक ही रुक गई। तो देखिए चार किए हमने। ब्रेक डाउन का मतलब स्टॉप वर्किंग, काम करना छोड़ देना, ब्रेक इवन ना लॉस ना प्रॉफिट, ओके। ब्रेक इन किसी नई चीज़ को शुरू करना या फिर किसी को ट्रेन करना। और ब्रेक ऑफ है एंड एब्रप्टली, अचानक ही रुक जाना, अचानक ही समाप्त हो जाना। नेक्स्ट है ब्रेकआउट। ब्रेकआउट का मतलब होता है छिप जाना, मतलब कहीं से भाग जाना, या फिर हैपन सडनली, अचानक ही कोई चीज़ घट जाना, कोई घटना घट जाना। जैसे ब्रेकआउट हो गया, अचानक से कोई घटना घट गई, या कहीं से तोड़कर बाहर निकल गया, तोड़कर बाहर निकल गया, कोई अंदर छिपा हुआ था तोड़कर बाहर निकल गया, तो मतलब वो एस्केप हो गया। जैसे जेल तोड़कर कोई बाहर निकलता है उसको हम कह देते हैं कि वो एस्केप हो गया। फर्स्ट एग्जाम्पल है three prisoners broke out of jail, कि तीन कैदी जेल में से भाग गए, मतलब जेल तोड़कर भाग गए हैं, तो एस्केप हुए हैं, यहाँ से बच निकले, कहीं से आप बच निकलते हो तो ब्रेकआउट। और अचानक ही कोई चीज़ घटित हो जाती है उसको भी कह देते हैं breakout, happen suddenly. A huge fire broke out on the fifth floor, पांचवी मंजिल पर बहुत बड़ी आग लग गई, तो अचानक ही आग लग गई, पता ही नहीं चला किसी को, अचानक आग लग गई। तो हैपन सडनली और एस्केप दोनों का सेंस आपको क्लियर हो गया होगा ब्रेकआउट से। ब्रेक थ्रू, अब ब्रेक होता है तोड़ना और थ्रू बीच में से, किसी के बीच में से तोड़ना, किसी को मतलब भेद करना, ज़बरदस्ती तोड़कर घुस जाना। ब्रेक थ्रू का मतलब होता है ज़बरदस्ती तोड़कर घुस जाना, अंदर घुस जाना, खिड़की वगैरह से कोई खिड़की तोड़कर अंदर घुस गया, तो इस तरीके से। The explorer broke through underbrush to find the temple, कहने का मतलब जो एक्सप्लोरर था, जो खोज करता था, वो अंडर ब्रश को ब्रोक करके मंदिर को खोजने के लिए उस अंडर ब्रश को भेद कर गया, जो रास्ता बना हुआ था उसको भेदन करके आगे निकल गया। ब्रेक थ्रू का मतलब होता है पेनिट्रेट, यानी कि किसी को भेद करे आगे निकल जाना। नेक्स्ट है ब्रेकअप। अब देखो ब्रेकअप के दो सेंस बनते हैं, एक तो है ब्रेकअप विद और एक ओनली है ब्रेकअप। तो अगर तो ब्रेकअप विद आ जाए तब तो है एंड ए रिलेशनशिप, और ओनली ब्रेकअप आ जाए तो इवेंट का एंड होता है, मतलब कोई इवेंट है, कोई घटना चल रही है, वो समाप्त हो जाती है, तब तो हम कहते हैं ब्रेकअप। और ब्रेकअप विद किसी से रिश्ता तोड़ देना, ब्रेकअप कर लेना। तो मेरे Mary broke up with Joe more than a year, तो मैरी को जो से ब्रोकअप हुए एक साल से ज़्यादा हो गया है, तो मतलब एक साल पहले उन्होंने रिश्ता तोड़ दिया था, रिलेशनशिप तोड़ दी थी।
नेक्स्ट एग्जाम्पल है इवेंट का, इवेंट समाप्त होना। The meeting was broken up, मतलब मीटिंग समाप्त हो गई। ओके, तो मीटिंग समाप्त होने के लिए क्या आया है? ब्रोकन अप। ओके, तो क्लियर है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पे। चलिए अब देखते हैं ब्रिंग। ब्रिंग से बनने वाले कुछ phrasal verbs हैं। फर्स्ट है ब्रिंग अबाउट। ब्रिंग अबाउट का मतलब होता है कॉज, किसी चीज़ का कारण बनना, किसी घटना का या किसी भी काम का कारण बनना, एक माध्यम बनना, उसको कह देते हैं bring about. She hopes to bring about a change in his attitude. तो ब्रिंग अबाउट कॉज बनना, उसको उम्मीद है कि वो अपने व्यवहार में परिवर्तन ले आएगी, मतलब उस परिवर्तन का एक कारण बनेगी, एक परिवर्तन ले आएगी। Okay, bring in. Bring in का मतलब होता है अर्न करना या यील्ड करना। देखो अर्न करना कमाना, ठीक है, एकत्रित करना किसी चीज़ को, कमा लेना, धन एकत्रित करना या कोई अन्य चीज़ को एकत्रित करना, उसको कह देते हैं bring in. His investment bring in profit each year. तो उसने जो इन्वेस्टमेंट की हुई है वो हर साल क्या है, प्रॉफिट कमाती है। तो ब्रिंग इन का मतलब होता है कमाना, अर्न करना। ओके, ब्रिंग अबाउट था कॉज होना किसी चीज़ का, और ब्रिंग इन है अर्न करना। ब्रिंग ऑन, ब्रिंग ऑन का मतलब भी कॉज या प्रोड्यूस करना होता है, किसी चीज़ का कारण बनना, कारण होना या कोई चीज़ प्रोड्यूस करना, उत्पन्न करना। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल देखो, the assassination brought on the first world war. देखो जो ड्यूक ऑफ ऑस्ट्रिया की असैसिनेशन हुआ था वो एक महत्वपूर्ण व्यक्ति था। तो फर्स्ट वर्ल्ड वार जो हुआ है तो कारण क्या बना, उस ड्यूक की, ड्यूक ऑफ ऑस्ट्रिया जो था उसकी जो असैसिनेशन थी, उसकी हत्या थी, उसके कारण फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ। तो वो हत्या जो है वो कारण बनी थी फर्स्ट वर्ल्ड वार का। तो ब्रिंग ऑन का मतलब होता है कारण बनना। ठीक है, तो नेक्स्ट देखते हैं bring on, bring on something या ब्रिंग ऑन वन सेल्फ। ठीक है, ब्रिंग ऑन का मतलब होता है cause problem for one self, खुद के लिए समस्या तैयार करना या किसी चीज़ के लिए समस्या तैयार कर देना। ठीक है, तो खुद के लिए कोई समस्या तैयार करना, मुश्किल खड़ी करना या किसी चीज़ के लिए कोई मुश्किल खड़ी कर देना, उसको कह देते हैं bring on. Okay, by refusing to listen to his teacher he brought the failure on himself. मतलब टीचर की बात ना मानकर उसने खुद को एक प्रॉब्लम क्रिएट कर ली। वो प्रॉब्लम क्या थी? असफलता की। ठीक है, उसने टीचर की बात नहीं मानी, इसलिए उसने खुद के लिए एक प्रॉब्लम कॉज की, वो क्या थी? फेलर, वो असफल हो गया। तो ये था ब्रिंग ऑन। ब्रिंग ऑन का मतलब है खुद के लिए कोई समस्या को क्रिएट करना। एक बार फिर से देखते हैं, ब्रिंग अबाउट किसी चीज़ का कारण होना, ओके, ब्रिंग इन अर्न करना, ब्रिंग ऑन किसी का कारण बनना या प्रोड्यूस, ब्रिंग अबाउट और ब्रिंग ऑन कॉज के लिए दोनों यूज हो जाते हैं। नेक्स्ट है ब्रिंग ऑन का मतलब समस्या पैदा करना होता है, किसी के लिए मुश्किल खड़ी करना, चाहे वो किसी के लिए चाहे खुद के लिए, मुश्किल खड़ी करने के लिए क्या आता है, ब्रिंग ऑन आता है। नेक्स्ट है ब्रिंग आउट। ब्रिंग आउट का मतलब होता है एम्फेसाइज करना या इंस्पायर करना, किसी चीज़ पर जोर डालना, प्रभावशाली बनाना किसी को या फिर किसी को प्रेरित करना। दोनों मीन्स के लिए यूज हो जाता है ब्रिंग आउट। ब्रिंग आउट होता है सामने लेके आना किसी चीज़ को। अब किसी को इंस्पायर करेंगे तो कोई चीज़ सामने आएगी, किसी को प्रेरणा देंगे कि तुम कर सकते हो तो वो सामने आएगा, वो कर सकता है। एम्फेसाइज किसी पर बल देना, जोर डालकर किसी बात को कहना ब्रिंग आउट होता है। जैसे कि the blue shirt bring out the colour of your eyes. Okay, तो ये जो ब्लू कलर की शर्ट है इससे तुम्हारी आँखों का जो रंग है वो बाहर निकल के आ रहा है, सामने दिखाई दे रहा है। कहने का मतलब कई बार अपने जो कलर का कपड़ा पहनते हैं वैसा ही रंग आंखों में दिखाई देता है, तो कलर ऑफ your eyes वैसे ही झलक आंखों में नज़र आती है, तो आई लेंस से ब्लू कलर के नज़र आते हैं। तो एम्फेसाइज जोर डालना होता है, प्रभावशाली बनाना या जोर डालकर किसी बात को कहना। और नेक्स्ट एग्जाम्पल है जब इसका इंस्पायर के लिए हम यूज़ करेंगे, the teacher is able to bring out the best in her student. जो टीचर है वो अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनमें डिज़ायर चेंज लाने के लिए, उनको प्रेरित करने के लिए एबल है, उनको प्रेरित कर सकती है। तो ब्रिंग यहाँ इंस्पायर के लिए है। तो फर्स्ट वाले एग्जाम्पल में क्या है, ब्रिंग आउट का मतलब एम्फेसाइज करना, प्रभावशाली बनाना, और दूसरे में क्या है, इंस्पायर के लिए है सेकंड एग्जाम्पल में। नेक्स्ट है bring to mind. Bring to mind मतलब कोई चीज़ है दिमाग में लेकर आना, जो चीज़ दिमाग में नहीं थी उसको माइंड में वापस लेके आना या किसी को याद दिलाना, दोबारा remind someone of. Bring to mind का मतलब है किसी को कुछ याद करवाना, जो भूला बैठा है उसको वो चीज़ याद करवाना, ये है brings to mind. Okay, for example the smell of baking breads bring my mother's kitchen to mind. मतलब पकती हुई रोटियों की जो फ्रेगरेंस थी, जो स्मेल थी, जो फ्रेगरेंस थी उसके नाक में गई तो उसको अपनी माँ की रसोई याद आ गई, वो सुगंध से अपनी माँ की रसोई याद आ गई। तो कोई चीज़ याद आ जाती है किसी चीज़ को देखकर, माइंड में आ जाती है, तो ब्रिंग टू माइंड। नेक्स्ट है ब्रिंग अप। ब्रिंग अप का मतलब होता है ब्रॉट अप, ब्रिंग अप पालन पोषण करना, रेज करना किसी को, ओके, किसी को पालना, किसी को, किसी का उत्थान करना, किसी को पाल पालना, और या फिर किसी का परिचय करवाना, किसी का इंट्रोडक्शन करवाना किसी से, bring up.
For example, after his parents died, he was brought up by his grandmother. उसके माँ बाप के मरने के बाद उसकी दादी ने उसका पालन पोषण किया। तो यहाँ ब्रिंग अप से ब्रॉट अप बना है, सेकेंड फॉर्म है उसके, तो ब्रॉट अप का मतलब यहाँ पालन पोषण करना है। सेकेंड एग्जाम्पल देखिए आप, she brought up the subject of having children. मतलब ब्रॉट अप का मतलब यहाँ है इंट्रोड्यूस करना, यहाँ ब्रॉट अप का मतलब है इंट्रोड्यूस करना। ओके, बच्चों का पालन पोषण कैसे करना है, बच्चों को रखना कैसे है, हैविंग चिल्ड्रन, ठीक है, इस सब्जेक्ट को इंट्रोड्यूस किया, एक नया सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस किया। तो ब्रिंग अप से ब्रॉट अप बना है। तो ब्रिंग अप के तीन सेंस हो गए, किसी को रेज करना, किसी का पालन पोषण करना, या किसी नई टॉपिक को, किसी नई चीज़ को इंट्रोड्यूस करवाना। ओके, नेक्स्ट है ब्रिंग डाउन। ब्रिंग डाउन का मतलब है कॉज टू फेल, किसी की असफलता का कारण बनना, किसी को असफल करने में अपना हाथ देना। तो किसी की असफलता का कारण बनना है ब्रिंग डाउन, या कोई भी चीज़ हो सकती है किसी की असफलता का कारण। For example, the war brought down the government, मतलब युद्ध से सरकार गिर गई। तो सरकार गिरने का कारण क्या बना? ये जो युद्ध हुआ था, युद्ध के कारण सरकार गिर गई। ये था हमारा ब्रिंग, बी से स्टार्ट होने वाले।